अब मिठी पहुंशने वाली है दिल्ली यानी की अनु के घर क्योंकि देव ने सब कुछ बता दिया है कि इमली और आदिती का अगर रिष्टा बचाना है तो सत्यकाम को और मिठी को जल्दी ही आ जाना चाहिए और वह इस बाहर ये गलती नहीं होने देगा और इमली से उसका हग बिल्कुल भी चीनने नहीं देगा और इसकी खुशियां किसी को भी आड़े नहीं आने देगा कि उसकी खुशियां चीन जाए तो मिठी और सत्यकाम दोनों ही पहुंशते हैं और मिठी के बीच में काफी कुछ जगडा हो जाता है और इनको दोनों के बीच में काफी आ आदिती के होश ओड़ जाते हैं लेकिन अब जो बात मिट्टी कहने वाली हैं आदिती और इमली से वो उनको तगड़ा जटका देगी क्योंकि मिट्टी हो लेगी सारा राज कि ये दोनों ही मिलकर तुम दोनों को अलग करना चाहते हैं इसलिए देव भी कह देता है कि ये माल आदिती कही ना कहीं बदल चुकी है रूपी और पलवी भी उस पर शक कर बैठते हैं लेकिन यहां पर मालीनी का असली चेहरा तो देव और मिठी सामने लेकर आएंगे और सारी सच्चाई बताएंगे आदिते को कि आखिर मालीनी किसके नक्षे कदम पर चल रही हो और वो भी उसी से प्यार करती हैं यह शुनकर आदिते और इमली को तकडा जटका लगने वाला है तो वहीं मिठी की हालत बेचारी कराब हो जाती है सर पर चोटा जाती है लेकिन मिठी को घर लेकर नहीं जाना चाते तो यहीं होटल पर रुगने वाले हैं तो यहां पर काफी भी आई जाएगा कि वो अभी तक भी उससे प्यार करती है और इसलिए ये सब जो ट्रामा चल रहा था कहीं न कहीं आदिते को पता चल ही गया है कि पहले से लेकिन अब देव और मिटी ये साबित कर देंगे कि मालीनी और उनके नक्षे कदम पर चल रही हो वो उन दोनों को अ अलग करना चाहती है इसके बाद देखना है कि इमली और आदिती अब कौन सा फैसला लेते हैं और मालीनी के चाल कैसे उल्टी पड़ती है